कभी सोचा है कि इतना बड़ा देश, दुनिया के सब से ज़्यादा पॉपिलेशन, इतने सारी समस्चा है, कैसे सोल होती है? कौन इस समस्याओ को देखता है क्या चुन हुए प्रतिनीधी देखते हैं लेकिन चुन हुए प्रतिनीधी तो बात साल तक रहे थे और देश को आजाद हुए 75 साल हो गए तो इस अब कैसे होता है कौन चलाता है कौन अंदर से इसको प्रोटेक्ट करके बैठा है कौन इस कंटिन्यूटी को मेंटेन करके बैठा है जी विल्कुल जो इस कंटिन्यूटी को 75 साल से मेंटेन किये हुए है और आगे भी करता रहेगा उसी का आज दिन है मुबारक को आज 16th सिविल सर्विस दे है 1947 के पहले सिविल सर्वंट बैच को लॉंज करते हुए हमारे सरदार वालभाई पडने कहा था कि ये सिविल सर्वंट देस के श्टील फ्रेम है मतलब देस में सत्ताओ का खेल तो चलता रहेगा सत्ताओ बनेगी, सत्ताओ बिखरेगी सरकारे बनेगी सरकारे बिगडेगी लेकिन ये स्टील फ्रेम हमेशा देश को एक जूट रखेगा और अंदर से मजबूत रखेगा